एक काला कानून पेश किया गया जिसके विरोध में आज हम सब लोग खड़े थे और बिहार के ही नहीं देश के तिहाद में ऐसा होगा तो सदन के अंदर पुलीस को बुलाया गया एस पी खुद वहां अपस्तित रहें डीम ने खुद विधायकों को जो लोकतंतर का मंदिर है विधायकों को घसीड घसीड के जो पीटने का काम किया गया हमारी पूर्व मंत्री जो महिला अती पिछरा समाच से जो आती है उन्नीता देवी का बाल खीच के सारी खोल करके घसी पीट करके जो ले जाने का काम किया गया आज का दिन जो है काला दिन के रूपे तेश की जन्ता याद करें विधायक जो हैं लगभग तीन लाक लोग उनको चुनने का काम करते हैं आप सब लेग उने वह फुटिज देखा होगा जहां एक पुलिस के अधिकारी जो हैं क मंद्ध्री दौरा की गई लगारा अब इस तरह का काम बढ़त मको अधिके निद्देश पर किया जा puntos हम जब सदन में रहते हैं तो अनिधिशक्मार गायब रहते है अब अभी निधिश publicly व्हत्तों सुना नितीश कुमार जी समाजवादी के नाम पे कलंग है आज लोहिया जी के जहन्ती के अपसर पर वही लोहिया जी जो कहा करते थे सरके अगर खामोश हो जाएं तो सदन और सरकार आवारा हो जाएं आज क्या दिन है सुबह सुबह मल्यापन कर रहे हैं और वही सदन के अंदर उनकी सारी विचार धारा को तार तार करने का काम किया आज शहादत दिवस के रूप में लोग भगत सिंग शुक्देव राजगुरु ने जो कुर्बानी दी उसके रूप में मनाया जाता है पूशल भगत सिंग अंग्रेजों के खिलाफ लगते थे और जो कानून अंग्रेजों ने लागु किया था वही कानून आज के दिन नितिश कुमार जी ने लागु किया है आप समझ सकते हैं आज के दिन अब काला कानून की मुख्यमक्री बड़ा प्रवच्ण बुर्गा का कि आतंगवादी आ जाता है ही हो जाता है तो आतंगवादी आएगा कोई बम रखेगा तो क्या जा करके ओर्डर ले करके आएगा मैजिस्टेट से तब जाके गिरफ्तार करेगा कारवाई करे पूलीस गोली मारेगी शदण के अंतर बोल रहे थे कि ने बोल रहे थे मुंबई में जब घटना हुई के नाइन इलेवन याद 26-11 जब घटना हुई तो क्या पुलीस के लोग वारंट लाने गए थे कि करवाई कर रहे थे जब इतनी बड़ी घटना हुई थी बॉम्बे में तो पुलीस खामोज बैठी थी कि वाईल के दिजार कर रही थी किसको बेवकूफ बना रही है मुख्यमंत्री पुलीस को औरड़ी पावर है यह देखिए CRPC का किताब है CRPC का सदन में रहकर के जूट बोल रहे मुख्यमंत्री CRPC 41 अगर आप लोग पढ़ेंगे तो इसमें लिखा है पुलीस वारंट के बिना कब गिराफ्तार कर सकेगी यानि बिना वारंट के भी पुलीस को गिराफ्तार करने की शक्ति अल्रड़ी है यह जो पुलीस अधिकारी के उपस्थिती में संगे अपराद करता हूं बोधी मंदिर में पुलीस की ड्यूटी रहती है अगर कोई अपरादी अगर कोई घटना बंदूख निकालेगा तो पुलीस इसको गिराफ्तार कर सकते इसको वारंट की जरूत नहीं है यह मुख्यमंत् अपर आये थे सदन में हम आये थे हम खड़े उठें उठकर के जब बोले लोगों ने देखा कि बार बार हमने अशन से मांग की कि हमको समय दिया जाए बोलने का और मुक्तिजिया आप तो गाइब हो जाते हैं आप बेवकूप बना रहें यह पूरी तरीके से इस कानून में अब देखिएगा बिना वारेंट के तलाशी की जा सकती है यादी कोई समय सिवा कुछ नहीं है जब विधायकों की विधान सभा में पिटाई हो जाएगी तो इस कानून के बाद घर घुश करके पिटेंगे लोगों को पत्रकारों को घर घुश करके पिटेंगे कोई वारेंट कोई चीज की ज़रुवत नहीं है इसमें बड़ा अजीब लिखा है कि इसमें जो है बिना वारेंट के अपना पूरा करवाई करेगी किसी व्यक्ति को गिरफतार कर सकता है जिसके बारे में उसका यह विश्वास है कि उसने यह अपराद किया विश्वास पे कोई भी पुलिस वदिकारी अगर उसको विश्वास हो जाए तलाशी लेगा कुछ नहीं भी मिला लेकिन उसको विश्वास हो जाए तो उसकी गिरफतारी हो जकती है यह क्या कानून है यानि पुलीस जाब चाहे और इसमें क्या होगा आम डागरीकों को पकड़ा जाएगा बोलेगा चलो ठाने दो थोड़ा रख रख आर्सीपी टैक्स दो नहीं तो ले जाएंगे बोलेगा मेरा जुन्म क्या है नहीं पुलीस बोलेगा कि हमको विश्वास है कि तुम अपरादी हो चलो जे यह कानून है तो मजाग बनाया जा रहा है बहस करने की बात कर रहे हैं मुकमतरी हम पर चुनौती देते रहे हैं कब से कहां बहस करना कब करना आके करो न कि नहीं करते हैं जब हम खड़े होते तो बोले नहीं दिया जाता एक एक चीज का लाया गया जिस तरह से विधाय को अप्रानित करने का काम किया बत्रकारों को मारने का काम किया यह ङनको यह पहली भारंज इगट दो बार पत्रकैरों को पीटा गया अरे आप राधियों को पकरो मंत्री जो दारू बेचवाने का काम करता हूँ उसको आप बचा के रखे हो काविशन आपका जो दुकान खोले हुए काल्या धन्दा जो शुरू किये हुए उसको आप संदक्षन देंगे स्रीजण घुटाल वाले को संदक्षन देंगे बालिका अग्री वाले को संदक्षन देंगे तब क्या कर रही थी आपकी पुलीस तर्था आप बचा रहते सत्ता संदक्षन यानि हम चुप रहे हैं यह तो अंग्रेज़ वाला कानून है ना जब हमने यह साबित ही कर दिया कि पुलीस के सामने कोई अपरात कऱेगा तो पुलात कर सकती लेकिन इसमें यह जोड़ा गया है कि उसको विश्वास हो जाएगा उसके विश्वास हो जाएगा टो भी गिरफ्तारी हो सकती है ले चाही हो आप हो हम हो और कोई नेता हो को प्रेटिकल कार्य करता हो या किसी से अवैद्वासूली कर दी हूं यानि नितीश कुमार जी पुलीस को ससक्त नहीं पुलीस को गुंडा बनाना और रंगदार बनाने का काम करें इस कानून से और लोक्तर्प के मंदर में यह अन्ट कॉंचूशनल है यह गयर सन्विधानिक है अभी व्यक्ति की आजादी जो हमको सन्विधान ने दिया यह उसको फुन चीनते का काम कर रहे हैं यह कानून कोई समय सीमा नहीं जब तक पकड़े हैं पकड़े हैं कोई कोट का काम नहीं रह जाएगा कैसे चलेगा सबस्क्राइब नहीं है यह तो हिटलर शाही है न तो आम जलता देख विए अज तो मेरे उपर भी जाल का जालेवा हमला हुआ कहां से बिल्डिंग से पत्थर कहां से आया बहुत जैसे हम पहुचे वैसे बहुचार करने देगा कोई मेजिस्टेट ने आया मेरे से बात करने कोई एस पी नहीं था वाँ बात करने के लिए अगर आप लोगे पस पूटेज होगा रिकार्डिंग होगा कोई मेरे पास जब हम पहुचे बंगला चोड़ा जाते पहुचने के साथ ही बहुचार करना शुरू कर दिया उपर से जो आपका छपरा स्पोर्ट से उसके उपर वाले बिल्डिंग से ही पहले ही से तैदात इतन वह घायल होगे कि आपके कारिकर्टाओं ने प्रवाजी की पुलिस अब अभी क्या करेंगी है सदर में बैटके मुख मत्री जूट बोल रहा है इतना बढ़का जूटा पाटी बीजेपी को कहते है उससे बढ़का जूटा ही है बढ़का जूटा पाटी से बढ़का आप सुनना चाहती है तो खाले हो करके बोलते हैं आशन को कि समय दे दिजिए नेता विरोधी दल को क्यों नहीं बोला गया कि वोलना चाहिए था कि नहीं अब जब हम नहीं हैं सदन के अंदर जबरदस्ती बार पीट करके विधायकों को पुलीस बल का प्रयोग करके दिया है मुखमंतरी भाज़त है खुद आते हाउस को कॉंफिडेंस में लेते हैं तो यह काम तो किया नहीं मुखमंतरी जी कहां गया अब जो है खाली हो गया तो उनकी आतमा को संतुष्टी मिल रही है अपने नयतिक्ता को नहीं बेच दिया है इसलिए आज कर अशर की बाद है इतनी घटनाओं के बाद वो डिनर पर जाएं सांस्कृति कारिकरम में भाग लेंगे इससे जादा बेश शरम मुखमंतरी पूरे हिंदुस्तान भी नहीं होगा उन्होंने शरम और नतिक्ता को बेच लोगतंतर की हत्ता की पुलिस का पर्वेश पहतल काえる है अब क्या कर रहते विदा को खास्ते का प्रकश्क प्रकष कर रहेते हैं क्या पत्रकार बा ham पिटा आये पत्रकार मेरा सवाल हमारी छोड़िये ना हम लोग लड़ाई करेंगे शंघर्ज करेंगे लेकिन आप लोग अपने बारे में सोची अब ये दिन आ गया जब लोक्तांत्र की मंदर मर ही पत्रकारों और विधायकों को पीटा जा रहा है तो इस कानून के बाद सुचे क्या होगा आपके घर में उठाकर के पिटेंगे लेकिन हमारे लोगों के साथ जो है वह मार पिट की गई है महिला अनिता जी वहां है उखायल है प्रट्पैर चलाने जादा पूर मंत्री तो बिहार पुलीस की महिला आपके घ्रसेट के लेकिन लेकिनकी बादन से बादन भाद भाल भाल सभ आसने अति पिछ़ा समाँट से या आती है आंपके इंसे थिवा घीच कर लाई के सब किए दो लोगों ने देखा कमें बटाईए आप लिए लोगे हम लोगों लोग देख रहे थे इस तरह हाथ कटा पैर में मोच आया सारा चिछन कप्रा कर ठीकता न खुछ था इसा हम बोले जारे घसीट के एकदम अंदर ए अंदर एकदम घसीट कर उस तरह जानवर को भी घसीट कर नहीं लिया जाजा जिस तरह हम लोग मानिय के साथ हो रहा है अभी जब आगे की रहनीती क्या होगी विफक्त की शंघर्श होगा आप लोग भागिदार बनी इस खबर को अभी लाइक करें शेर करें अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएं